राम राम जी सारे ना, होपफुली सारे ठीक ठाक हो गए। तो आज की वीडियो में बात करांगे आप छठा सेमेस्टर का रिजल्ट का बारे में और रिवोल्यूशन का रिजल्ट का बारे में, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनकी बार रिवोल्यूशन के फार्म भरे थे, लेकिन उनका रिवोल्यूशन का रिजल्ट अभी तक नहीं आया। रिवोल्यूशन का जो रिजल्ट होया करे, रीचेकिंग का रिजल्ट हुआ है, उनका टाइम होया करे एक महीना, यानी कि तीस दिन तक वो रिजल्ट देना हुआ है, ठीक है। लेकिन वो रिजल्ट अभी तक नहीं आया। लगभग भाई तीन महीने या मतलब ढाई तीन महीने हो गए बालका ने फार्म भरे हुए, लेकिन अभी तक उनका रिजल्ट नहीं आया। उसके साथ साथ ही भाई पीजी के प्रोग्राम, पीजी के जो फॉर्म है वो निकाल दिए हैं, ठीक है। बारह तारीख उसकी लास्ट डेट कर रखी है, लेकिन अभी तक सिक्स सेमेस्टर का रिजल्ट आउट नहीं किया है, ठीक है। तो उसकी वजह से जो बच्चे हैं वो मतलब अपना जो टोटल परसेंटेज है वो नहीं निकाल पा रहे हैं, क्योंकि बिना छठा सेमेस्टर के रिजल्ट के टोटल परसेंटेज ना निकलती है, ठीक है, और उसके बिना वो फॉर्म अप्लाई ना कर पा रहे। तो आज की वीडियो में यही बात करांगे कि उनका रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। अभी मतलब कुछ मतलब दो या तीन दिन पहले ही एक मतलब जो आपके एमडीयू के वीसी है और एग्जाम कंट्रोलर है, उन्होंने ये स्टेटमेंट दी थी कि आपके रिजल्ट तैयार हैं, ठीक है, लेकिन मतलब एकदम से वो रिजल्ट डालेंगे नहीं। उसके उसके जस्ट अगले दिन एक इकतीस तारीख को आपके जो मतलब जर्नलिज्म के रिजल्ट आ गए थे और उसके मास कम्युनिकेशन का रिजल्ट भी आया था, ठीक है। अभी पीजी के रिजल्ट अभी आने स्टार्ट हो गए, ठीक है। एमए के और एमएससी के बहुत सारे रिजल्ट आए हुए हैं आपकी वेबसाइट पे, लेकिन जो यूजी के यूजी के सिर्फ रिजल्ट किस किस के आए, बी वोकेशनल के आए हैं और आपके जो स्पोर्ट्स साइंस के रिजल्ट आए हैं अभी तक सिर्फ दो रिजल्ट ही पास किए हैं सिक्स सेमेस्टर के। सिक्स सेमेस्टर के अभी दो ही रिजल्ट जारी किए हैं। और जो आपके छात्र नेता हैं एमडी यूनिवर्सिटी के, चाहे वो एबीवीपी का हो या कोई अदर हो, ठीक है, तो उन्होंने मतलब एग्जाम कंट्रोलर को ये मतलब एप्लीकेशन दी थी कि आप मतलब जो रिवोल्यूशन का रिजल्ट है और रीचेकिंग का रिजल्ट है वो जल्दी से जल्दी आउट कर दे, ताकि बच्चों को मतलब आगे रीअपीयर या फिर उनका जो मार्क्स इंक्रीज हुए हैं उनके बारे में पता लग जाए। तो उनका यही था कि इस महीने में सारे के सारे रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। तो उन्होंने यही कहा था कि आपके जो रिजल्ट्स वगैरह हैं वो इसी महीने में डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। और होप यही है कि दो तीन दिन के अंदर अंदर आपका जो छठे सेमेस्टर का रिजल्ट है, ठीक है, यूजी वालों का छठे सेमेस्टर का रिजल्ट दो या तीन दिन के अंदर वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा और आप मतलब आपके जो ग्रांड टोटल है वो निकाल के और आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो और रिवोल्यूशन का रिजल्ट थोड़ा लेट हो सकता है, ठीक है। रिवोल्यूशन पहले आप मतलब यूजी का रिजल्ट ही देंगे, पहले जब एग्जाम्स हो रहे थे उसी टाइम पे एमडी यूनिवर्सिटी ने ये जारी कर दिया था कि जो आपके छठे सेमेस्टर का रिजल्ट है वो जल्दी से जल्दी जारी करेंगे, ताकि जो आपके पीजी के एडमिशन है वो हम ले सके। तो पीजी के एडमिशन के रिगार्डिंग ही उन्होंने ये किया है कि आपका जो रिजल्ट है वो अभी देंगे, ठीक है। अभी मतलब फिक्स डेट कोई दी नहीं है कि इस डेट को दे देंगे, लेकिन जल्द ये है कि आपके जो रिजल्ट है वो दो या तीन चार दिन तक आपके अपलोड कर दिए जाएंगे। अगर तब भी अपलोड ना हो तो भाई फिर मतलब और कोई चांस ना है, लेकिन अभी तक उन्होंने यही कहा कि आपके रिजल्ट है वो दो तीन दिन के अंदर अपलोड कर दी जाए वेबसाइट पे, ठीक है। और जो और जो रिवॉल्यूशन के स्टूडेंट हैं उनके लिए यही है कि उनका रिजल्ट इसी मंथ में डिक्लेयर कर दिया जाएगा, वो थोड़ा लेट हो जाएगा लेकिन आपका रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा इसी मंथ में। तो होपफुली वीडियो ठीक ठाक लगी होगी। मिलते हैं जल्दी ही अगली वीडियो में डिस्टेंस और बी एड के एडमिशन के रिगार्डिंग अपडेट लेके। तो चैनल Subscribe कर लियो और जुड़े रहो। तो मिलते हैं जल्दी ही, राम राम।